हेई गाइज वेलकम बैक टो मैं चैनल मदलिका खश्या पेनाय मदलिका और आज मैं बात करूंगी थाइराइड लेप टेस्ट के बाल में क्यों इतना important है थाइराइड लेप टेस्ट और इसकी मदद से किस तरीके से आप अपने body को treat कर सकते हैं किस तरीके से आप पूरी जिंदगी भर दवाईयों को खाने से बच सकते हैं अगर आप पूरी तरीके से proper पांच ये टेस्ट जो मैं आपको बताऊंगी ये अगर आप क चलिए शुरू करते हैं अज का वीडियो जब भी आप किसी भी problem को लेकर डॉक्टर के पास जाते हैं किसी एंड्रीकुनॉलोचिस्ट के पास जाते हैं तो अकसर आपको thyroid lab test के बारे में जरूर लेक देता है आपके report के साथ क्यूंकि ये test आप जैसे आप अगर आप देखे तो gents से जादा अब ये ladies के अंदर ये problem बहुत जादे आने लगी देखने में मिलते हैं और दूसरी बात है कि आप किसी भी घर में देखे तो एक नाए ठारेट का patient आपको मिलेगा ही मिलेगा जबकि ये बिमारी पहले इतनी आम नहीं थी तो इसके उपर तो मैं बहुत सार कि एनुकलोलोजिस टॉक्टर के खिराफ नहीं हो लेकिन फिर भी कहीं बार ऐसा होता है कि जो problems होती है वो हमारे gland में ना होकर अगर हमारे body के अंदर T3 का secretion जो होता है या T3 का conversion होता है वो तरीके से नहीं हो रहा होता तो उसके जो इलाज होते हैं वो कुछ और भी होते है बजाए इसके कि हम T4 को जो synthetic hormone होता है उसको खाते हैं और वो हमारा T3 में convert होता है तो वो तो whole life process हो ही जाता है लेकिन इसके अनावाई से बहुत सारे चीजे होती हैं जो अगर आपने आप lifestyle के अंदर करते हैं तो ये सारे चीजे clear हो जाती हैं तो कुछ इसी तरह समझाने की कोशिश जो है वो आज के वीडियो में आपको मैं करूगी इसमें सबसे पहले आता है TSH का टेस्ट फिर आता है T3 एं फिर आता है T4 ये टेस्ट तो normal है जो आप लोग करवाते ही है थारे प्रोफाइल में लेकिन इसके अलावा दो टेस्ट होते हैं पहला होता है reverse T3 जिसको RT3 टेस्ट बोलते हैं और दूसरा होता है TPONTG यानि के antibodies का टेस्ट अब ये टेस्ट करवाने क्यों जरूरी होते हैं इसी बारे में मैं आज आप लोगों को बतामगी कई बार ऐसा होता है कि आपको थाराइट का जो प्रोफाइल टेस्ट आ रहा है वो ठीक नहीं आता इसमे इसे कई बार आपका जो metabolism होता है वो वीक हो जाता है वो ठीक तरीके से काम नहीं करता जो भी आप खाना खाते हैं वो आपको proper digest करता अगर मैं दूसरे सब्दों में कहने के क्योशिश करूं तो problem आती है आपके liver के साथ अगर आपका liver सही तरीके से काम नहीं करता तो आपका जो RT3 test है वो सही नहीं आएगा और इसी को indicate करता है कि आपको treatment के जरुवत liver के लिए है ना कि आपको thyroid का synthetic hormone supplement आप खाते है उसकी पहली बात तो यह दूसरी बात यह TPONTG यानि कि antibodies का जो test होता है वो इसलिए important होता है क्योंकि यह autoimmune condition होती है मतलब इसमें क्या होता है आपकी body ही आपके जो immune system होता है वो ही आपके शरीर के उपर attack करने लगता है आपके खिलाफ यानि कि अगर आपके जो immune system है जो कि आपके लिए काम करता है बाहर से कोई भी अगर आपके उपर बिमारी अट करता है तो उसे लड़ने का काम करता है लेकिन यह जो immune system होता है यह आपकी बाहर से लड़ने के वजाए खुद आपकी बोड़ी पर attack कर देता है यह बहुत ही problem है आजकर जो भी दो problems देखी जाती है mainly या तो आपको reverse CT का problem होता है या फिर आपको antibodies का problem होता है यह दो टेस्ट भी बहुत जरूरी होते हैं करवाने इससे related जो मेरे upcoming videos होंगे उनके बारे में भी मैं आप लोगों को बताती रहूंगी क्योंकि कई बार क्या होता है diet के through कई बर lifestyle को change करने के साथ साथ आपके जो यह problems होती है यह ठीक हो जाती है इसमें कई तरह की diet होती है हाला कि मैं किसी specific diet के बारे में नहीं recommend करती क्योंकि मैं यह जो सोचती हूं मेरा जो मानना है और जिस तरीके से मैंने अपने आपको treat किया है वो यह ही है कि अगर आप portion control करके रखते हैं अगर आप ऐसी चीज़े खाते हैं जो कि आपकी body tolerate कर सकती है अगर आप अपने gut का ध्याम रखें उसको healthy रखने की कोशिश करें तो आपको किसी भी ऐसी specific diet के उपर चाहने की जरुवत नहीं पड़ेगी आप अपनी normal जिंदगी को चीज सकते हैं लेकिन इतना junk food खाने से या फिर इतना toxinated food खाने से या फिर जैसे आजकल आप देखते हैं पैग्ड फूड आने लगे हैं और street food जो है इन तरह की जो इस तरह की तर्मान चीज़े आती है यह ready to eat जो आप देखते हैं खाते हैं आप लोग के time consuming है बच जाएगा time इस तरह की चीज़ अधर के उपर ही बहुत गलत प्रभाव डाल जाती है और इसी वज़े से आपको thyroid का problem हो जाता है या फिर अगर हम कहें कि कई बार obesity जो इनसान मोटा है जरूरी नहीं है कि उसको thyroid का problem है लेकिन अगर कुसी को hypothyroid का problem है तो generally देखा जाता है कि उसका weight जो होता है वह बहुत ज कलके आती है तो सबसे पहले में यही कहने की कोशिश करूंगी आप लोगों को कि जब भी आप अपना thyroid का lab test करवाते हैं तो आप T3, T4 and TSH के अलावा RT3 test और TPO and TG यानि के antibody का test जरूर करवाएं ताकि आपको actual में अपने root cause का पता चले कि आपको जो thyroid का issue है वो क्यों आया ह क्योंकि उसमें कुछ patterns होते हैं जिनको समझना बहुत जरूरी होता है और इन्ही patterns के according आप अतना treatment खुद भी कर सकते हैं जरूरी नहीं है कि हर treatment जो है दवाईयों के थूर ही किया जाए बहुत सारे ऐसे treatment होते हैं जो आप अपने आप खुद में home remedies के साथ या फिर अपने lifestyle क ठीक करने के साथ या फिर अपने diet को ठीक करने के साथ या फिर और भी बहुत सारे चीज़ों होती है उनके साथ अपने treatment को कर सकते हैं यहीं मेरी हमेशा हर वीडियो में कोशिश होती है तो फिर में लूगी मैं अपने next informative thyroid के वीडियो के साथ तो अगर यह वीडियो पसंद पसंद हैं जिनको ऑलडिये अपका काफी प्यार मिला है उन वीडियो धेखिये कि वह वीडियो बहुत है कहीं न करी कुछ वीडियो ऐसे होते हैं वो किसी के लिए जाना है कुछ वीडियो ऐसे होते हैं जो किसी के लिए कम हैल्फूल होते हैं अपने problem और अपनी requirement के according आप बहुत helpful है, फिर मैं लोगी मैं next informative वीडियो के साथ, तब तक के लिए, बाबाए